Hello to all my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और डियर फ्रेंड्स, आज मैं डेली की तरह फिर से एंजल गाइडेंस लेकर आई हूँ सभी के लिए। तो देखते हैं कि बाबा आज हमको क्या मैसेज देना चाहते हैं, गॉड, एंजल्स, यूनिवर्स हमारे लिए क्या संदेश देना चाहते हैं। वो आप सबको देख रहे हैं, आप सबको जानते हैं और आप सब लोग जो भी प्रेयर्स करते हैं उन तक पहुंचती है और वो आपकी इन प्रेयर्स के जवाब में आपको गाइडेंस देते हैं, मार्गदर्शन देते हैं। हो सकता है कि मैं सिर्फ इस मार्गदर्शन के लिए एक माध्यम हूँ। अगर मेरे तक, अगर मैं आप तक आपका मैसेज पहुँचा पा रही हूँ तो ये मेरे लिए बहुत ही बहुत ही सम्मान की बात है प्रभु की तरफ से। मैं भगवान को शुक्रिया अदा करती हूँ कि प्रभु ने मुझे इस काबिल समझा कि मैं आप लोगों तक उनका संदेश पहुँचा पा रही हूँ और मैं आभारी हूँ आप सभी लोगों की जो आप लोग मुझे अपना इतना प्यार दे रहे हैं, मैसेजेस को देख रहे हैं, उन पर कमेंट्स कर रहे हैं। Thank you, आप अपना कीमती समय मुझे दे रहे हैं, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। शुरू करती हूँ रीडिंग को, लेकिन उससे पहले हमारा एक रिचुअल जो हम हमेशा करते हैं। Thank you so much God, thank you so much angels, thank you so much universe, thank you, thank you. तो देखते हैं कि आज बाबा हम तक अपना क्या संदेश देना चाहते हैं। Thank you, thank you so much God, thank you so much angels, thank you so much universe. Please बाबा बताएं, आज गुरुवार का दिन है और आज आप अपने भक्तों के लिए क्या संदेश देना चाहते हैं। मुझे पता है बाबा कि आप सब भक्तों पर नज़र रखे हो, आप सबकी पीड़ा को जानते हो, आप सबके कष्टों को जानते हो। आप बताओ मुझे बाबा कि आप क्या मैसेज देना चाहते हो जो आप अपने भक्तों तक पहुंचाना चाहते हो। प्लीज़ बाबा बताओ। Thank you, thank you. Om Sai Ram, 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 ओम नमः शिवाय। तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर मैसेज आ चुके हैं बाबा की ओर से और बॉटम ऑफ डेक है भरोसा और आस्था। तो शुरू करेंगे हम रीडिंग को।
जो सबसे पहला कार्ड निकल कर आया है डियर फ्रेंड्स, वो है संतुलन का। ऊर्जा का संतुलन भीतरी कंपन को नष्ट कर देगा। सांसों का अभ्यास कीजिए, प्राणायाम कीजिए। तो डियर फ्रेंड्स, बाबा का ये मैसेज है सभी के लिए, हमारे जो भी व्यूअर्स हैं उन सभी के लिए कि अपने अंदर संतुलन बनाने का प्रयास करिए और ये संतुलन आपको सांसों के अभ्यास से आएगा। आप प्राणायाम करिए। अक्सर क्या करते हैं हम लोग, जो सांस लेते हैं वो सिर्फ ऊपर से लेते हैं, मतलब हमारे नाभि तक सांस हमारी नहीं पहुंचती है, जबकि अगर पूरी सांस लें हम तो वो नाभि तक जाती है। तो बाबा का यही मैसेज है कि पूरी सांस लीजिए, अंदर तक प्राणायाम करिए और सांसों का अभ्यास करें आप अगर, तो वो बहुत अच्छा होगा आपके लिए। और इससे आपके अंदर का जो डिसबैलेंस है, आप जो एंग्जाइटी में रहते हैं, आपको जो चिंताएँ हैं, जो परेशानियाँ हैं, आप अंदर से बहुत बेचैनी फील करते हैं, वो धीरे-धीरे ख़त्म हो जाएगी। तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर बाबा का यही मैसेज है कि अपने अंदर की ऊर्जाओं को, जो इन और यांग ऊर्जा है, जो नर और मादा की ऊर्जा है, शिव और शक्ति की ऊर्जा है, उसको संतुलन में करिए और वो सांसों के प्राणायाम से ही संभव हो सकेगी। तो बाबा का ये मैसेज है पहला। बाबा का अगला मैसेज है तीन मंत्र। तीन मंत्र कौन से हैं? अच्छी सोच रखिए, अच्छे शब्दों का उपयोग करिए और अच्छे कार्य कीजिए। आज नहीं तो कल यही सब आपके जीवन में लौट आएंगे। तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर बाबा का ये मैसेज है कि हम जो भी मुंह से बोलते हैं, हम जो भी करते हैं, वो सब कुछ बाउंस बैक होकर आता है, या फिर यूं कहें कि हमारे द्वारा किए हुए कर्मा सारे बूमरैंग की तरह हमारी तरफ ही आते हैं। हम दूसरों के साथ जो भी व्यवहार करते हैं, हम उनके साथ अच्छा करें, बुरा करें, किसी को दुख दें, अपने शब्दों से किसी को आहत करें, तो वो सारी चीज़ें बूमरैंग की तरह से वापस हमारे जीवन में ज़रूर आती हैं। तो कोशिश करिए कि अपने मन, वचन और कर्म से किसी को कोई दुख ना पहुंचे, कोई पीड़ा ना पहुंचे। <clears throat> अगला है कस्में और वचन। तो आपके या आपके परिवार ने दिए हुए वचन हर कीमत पर पूरा करें। तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर आज जो मैसेज निकल कर आ रहा है वो ये है कि अगर आप किसी से प्रॉमिस करते हैं, अपने किसी फ्रेंड से, अपने किसी बच्चे से, अपनी फैमिली मेम्बर से या अपने किसी भी आसपास के पर्सन से, अगर आप प्रॉमिस करते हैं कि हाँ मैं तुम्हारे लिए ये करूँगा, या मैं तुम्हें गिफ्ट दूंगा, या मैं तुम्हें घुमाने ले जाऊँगा, या मैं तुम्हें ये करूँगा, अगर आप इस तरीके का कोई भी उनको प्रलोभन दे रहे हैं, उनको प्रॉमिस कर रहे हैं, उनको वचन दे रहे हैं कि हाँ मैं ये तुम्हारे लिए अवश्य करूँगा, और उस चीज़ को बोल कर आप भूल जाते हैं, तो बाबा का ये मैसेज है और माता रानी का ये मैसेज है कि ऐसा ना करिए। आप अगर किसी को उसके व्यक्ति के आप अगर सपने पूरे नहीं कर सकते हैं तो आप उसको झूठा दिलासा मत दीजिए, किसी को भी झूठी सांत्वना मत दीजिए। आप उतना ही बोलें जितना आप कर सकते हैं। अगर आप किसी को नहीं पूरा वचन कर सकते अपना, या किसी को आपने प्रॉमिस किया है और वो प्रॉमिस आप पूरा नहीं कर सकते, तो उससे स्पष्ट कहिए, साफ शब्दों में मना करिए, लेकिन किसी को भी झूठ में मत रखिए, उनको झूठी सांत्वना मत दीजिए, झूठा दिलासा किसी को भी मत दीजिए। अगला मैसेज है, आप अकेले नहीं हैं। तो यहाँ पर जो भी बाबा के भक्त हैं, जो बेशक इस टाइम बहुत ज़्यादा पीड़ा में हैं या फाइनेंशियल क्राइसिस में हैं या फिर किसी शारीरिक व्याधि से जूझ रहे हैं, तो बाबा का ये मैसेज है कि आप अकेले नहीं हैं, बाबा आपके लिए काम कर रहे हैं। आपके पूर्व जन्म के जो खराब कर्मा थे, जिनकी वजह से आपको ये कष्ट मिल रहा है, उन कर्मा को रिजॉल्व करने में बाबा आपकी यथासंभव में को आपकी यथासंभव मदद कर रहे हैं। तो बाबा यही कह रहे हैं कि आप अकेले नहीं हैं, आपके पुराने सभी कर्मा को ख़त्म करने में बाबा आपका साथ दे रहे हैं और बाबा आपकी मदद कर रहे हैं, ऐसा बाबा का मैसेज है। और आप कभी अपने आप को अकेला मत समझिए, बाबा हर स्थिति में आपके साथ हैं, चाहे सुख हो चाहे दुख हो, वो आपका साथ कभी नहीं छोड़ेंगे। अगला है जीवन की पुस्तक। ज़िंदगी में कुछ बुरे अध्याय हो सकते हैं, मात्र अच्छे अध्याय आना निश्चित है। तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर उन सभी के लिए मैसेज है जो अभी तक बहुत कष्ट में अपने जीवन को गुजार रहे थे। उनके जीवन में अगर कुछ अच्छाई होती थी तो बुराई बहुत ज़्यादा होती थी, या फिर वो अपने कष्टों से निजात नहीं पा पा रहे थे। एक कष्ट ख़त्म होता था तो दूसरी परेशानी शुरू हो जाती थी। इस तरीके की अगर वो जीवन को अपने गुजार रहे थे, दुख में थे, कष्ट में थे, बाबा से मदद मांग रहे थे, बाबा से सवाल कर रहे थे कि मुझे ऐसा जीवन आपने क्यों दिया, क्यों इतने सारे कष्ट मुझे ही दिए, क्यों इतना सारा पेन मुझे ही दिया, तो बाबा ये कह रहे हैं कि जीवन की पुस्तक में जो खराब पन्ने थे आपके, वो अब तक निकल चुके हैं। हो सकता है कि युवावस्था में आपकी सारी चीज़ें खराब जो आप झेल सकते थे वो आपकी निकल चुकी हैं। अब आगे के जीवन में जो भी आएगा वो बहुत बहुत अच्छा आने वाला है और बुरे अध्याय ख़त्म हो चुके हैं, सिर्फ अब अच्छे अध्याय आना ही बाकी हैं। और लास्ट है बॉटम ऑफ डेक, भरोसा और आस्था। Last but not the least, आपके भय तथा चिंता से भी मजबूत आपकी आस्था हो। तो बाबा आपसे ये कह रहे हैं कि आपको अगर ये भय रहता है या चिंता रहती है कि बाबा आपकी बात सुन नहीं रहे हैं या भगवान आपकी सुनते नहीं हैं, भगवान किसी की नहीं सुनते हैं, भगवान आते नहीं हैं, मदद नहीं करते हैं, तो डियर फ्रेंड्स ये आपको नहीं करना है। आप अपनी आस्था को दृढ़ बनाइए, मजबूत बनाइए, क्योंकि ईश्वर हर कदम आपके साथ हैं, आपको देख रहे हैं, आपको सुन रहे हैं। बट आप कलयुगी आंखों की वजह से, जो कलयुगी मन है आपके पास, उसकी वजह से आप बाबा को नहीं देख पा रहे हैं, अपने देवताओं को नहीं देख पा रहे हैं, पर वो आप पर ट्वेंटी फोर सेवन नज़र रखे हुए हैं, वो सारी चीज़ें देख रहे हैं। तो आपका जो भरोसा है और आपकी आस्था है वो आपको उन पर दृढ़ रखनी है, मजबूत रखनी है। यही अगर आप करेंगे तो आपके जीवन में खुशियाँ आना शुरू हो जाएंगी। और डियर फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आपसे अपनी शेयर करना चाहती हूँ कि मैंने ये चीज़ सीखी है कि मेरे साथ जैसी भी परिस्थितियाँ होती हैं, चाहे वो अच्छी हों या बुरी हों, मैं हर परिस्थिति में बाबा को थैंक यू बोलती हूँ, अपने भगवान को थैंक यू बोलती हूँ कि thank you so much for everything, कि आपने मुझे जो दिया उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू। तो चीज़ें सारी धीरे धीरे आपकी लाइफ में पॉजिटिव होने लगती हैं, निगेटिविटी आपकी लाइफ से ख़त्म हो जाती है। तो ये मैंने अपने आजमाई हुई बातें हैं जो आपसे शेयर किए हैं। आई होप कि आप भी इन बातों को अपने जीवन में उतारेंगे और एक सफल सुखी जीवन जिएंगे। तो आज की रीडिंग मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, जिससे उन लोगों के पास तक ये पहुँच सके जो सचमुच में नीडी हैं, सचमुच में उनको भगवान के मार्गदर्शन की ज़रूरत है, जो परेशान होते हैं कि मुझे कहीं से तो ऐसा कोई क्लू मिले जो गॉड मेरे साथ हैं ये मुझे पता चले। तो डियर फ्रेंड्स, आप जितना ज़्यादा वीडियोस को शेयर करेंगे उतना ही आप लोगों की मदद कर पाएंगे। तो आज के लिए इतना ही। थैंक यू अपना कीमती समय देने के लिए। Thank you so much for watching.